So guys welcome to Daily Football Madness और एक शॉकिंग न्यूज़ आई है uh, कि out of out of nowhere के Jurgen Klopp will be leaving Liverpool end of this season. देखिए मेरे लिए Liverpool छोड़ना उनके लिए उतना ज़्यादा शॉकिंग नहीं है because देखें चाहे पेप हो सिटी पे, चाहे वो क्लॉप हो, because यही दो मैनेजर्स हैं प्रीमियर लीग में बहुत अरसे से एक ही क्लब को मैनेज कर रहे हैं और बहुत कुछ उन्होंने जो है वो जीता भी है। तो किसी ना किसी पॉइंट के ऊपर तो उन्होंने छोड़ना है, ठीक है। पेप ने भी छोड़ना है सिटी को और शायद इसी तरह की न्यूज़ देंगे, वो एकदम से ही आपको न्यूज़ देंगे और क्लॉप ने भी जो है वो Liverpool को किसी पॉइंट पे छोड़ना था। बट मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इस सीज़न जो है वो जो है वो क्लॉप जो है वो Liverpool को छोड़ेंगे। ये मेरे लिए थोड़ा सा बल्कि काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है because ऐसी कोई इंडिकेशन आ नहीं रही थी कि जो है वो क्लॉप छोड़ देंगे। बट नेवरदलेस जो है वो क्लॉप ने अनाउंस कर दिया है और देखिए Liverpool फैंस जो हैं वो सबसे ज़्यादा दुखी होंगे और मैं हमेशा Liverpool फैंस को बीच में कुछ एक दो सीज़न आया, जैसे पिछला सीज़न था, लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहे थे क्लॉप को और मैं हमेशा कहता था कि भाई the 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 job that Klopp did at Dortmund and obviously specially at Liverpool, because इतने सालों से जो है वो Liverpool ने टाइटल जो है वो नहीं जीता हुआ था। Thirty years I think, thirty one, thirty one, thirty, thirty one years और क्लॉप ने उनको वो टाइटल जिताया, फिर उन्होंने उनको चैंपियंस लीग भी जिताई और जितने भी ट्रॉफीज अवेलेबल थी ऑब्वियसली वो मल्टीपल टाइम्स नहीं जीत सकते, जीत सके because of जो आपको पता है कि Klopp was up against Pep Guardiola Manchester City. अगर पेप ना जाते सिटी और क्लॉप होते तो टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे लगता है कम से कम तीन चार वो प्रीमियर लीग टाइटल जीते, हो सकता है वो चैंपियंस लीग भी एक आध और जीत जाते। तो हैविंग सेड that Klopp, देखें क्लॉप एक डिफरेंट टाइप ऑफ मैनेजर है। मैं ये नहीं कहूँगा कि Liverpool ने बिल्कुल पैसा स्पेंड नहीं किया, लेकिन लिमिटेशंस बहुत ज़्यादा रही हैं Liverpool को, क्लॉप को एट Liverpool, जो कि बाकी बहुत से मैनेजर्स को उतनी ज़्यादा सपोर्ट, उनको उतनी ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिली जितनी बाकी मैनेजर्स को मिली है। तो क्लॉप जो है उन्होंने कम्प्लीटली रीबिल्ड किया यहाँ पे Liverpool को। आप जाके टीम देख लें जो उन्होंने जो ली थी, जो वो टीम, उसको भी उन्होंने जो है वो यूरोपा लीग का फाइनल खिला दिया था। तो आप जाके वो टीम्स देखें कि टीम देखें जो कि Liverpool की <laughs> ली थी, उसके बाद दोबारा उन्होंने एक ट्रांजिशन की और अभी दोबारा वो टाइटल कंटेंडर्स हैं इस सीज़न। रीज़न क्या है, देखें बैकडोर अगर कोई रीज़न चल रही हो वो तो मुझे पता नहीं है, वो तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सामने आएगी, लेकिन जो उनकी वीडियो आई है उसके अंदर यही रीज़न जो कि बहुत से मैनेजर्स देते हैं, चाहते हैं कि थोड़ा सा रेस्ट मिल जाए, थोड़ा सा ब्रेक चाहिए, it's too much hectic. Obviously भाई जो उन्होंने जॉब की है Liverpool में, मतलब बहुत बहुत मैसिव जॉब थी और बहुत बहुत हेक्टिक जो हेक्टिक जो है वो जॉब थी, because it's not easy to build a club. इतना आसान नहीं है क्लब को, मतलब जो कि इतने सालों से स्ट्रगल कर रहा हो to win the Premier League title, उसको पहले कंपेटिटिव बनाना और उसके बाद जो है वो टाइटल्स भी जिताना। तो यार it's very tough now to basically imagine Liverpool without Klopp because मतलब दोनों मतलब they are associated they are linked with each other right इसी तरह मैं डॉर्टमुंड में बहुत फॉलो करता था क्लॉप को, मुझे बहुत पसंद थे। तो तब भी ऐसा ही लगता था कि यार डॉर्टमुंड और क्लॉप जो है वो ऐसा इसी तरह की जॉब जो है वो क्लॉप जो है वो इसी तरह की जॉब करते हैं कि he is basically connected with everyone जैसे उन्होंने अपनी वीडियो में भी कहा कि भाई I am in love with everything at the club even the city also तो this is this is the type of manager Klopp is right वो सिर्फ फुटबॉल मैचेस जो है ये टाइटल्स जीतते नहीं हैं बल्कि वो हर चीज़ के साथ कनेक्टेड होते हैं। um, क्या फ्यूचर होगा क्लॉप का? देखें Liverpool का फ्यूचर क्या होगा ये तो अब देखने की बात है कि वो किसको किससे रिप्लेस करते हैं। और देखें जो जो क्लॉप ने किया है ना एक तो वो टीम दोबारा रीबिल्ड करके जाएंगे इस सीज़न के एंड पे लेकिन जो क्लॉप ने अचीव किया है वो बहुत से मैनेजर्स जो हैं दुनिया के मैनेजर्स बहुत कम मैनेजर्स होंगे जो कि सेम लिमिटेशंस में वो चीज़ें अचीव करेंगे इवन एट डॉर्टमुंड ऑल्सो तो वो तो डिपेंड करता है अब के Liverpool किसको <laughs> क्लॉप से जो है वो किस मैनेजर को रिप्लेस करती है। तो Liverpool के पर्सपेक्टिव से क्लॉप के पर्सपेक्टिव से देखें जो मुझे समझ आई है उनकी वीडियो वो यही है कि he wants to take a break वो ब्रेक लेना चाहते हैं। तो मुझे तो उनकी यही चीज़ समझ लगी कि वो ब्रेक लेना चाहते हैं। तो क्योंकि अब काफ़ी र्यूमर्स आएंगे मैं रियाल मैड्रिड एंचेलोटी को जो है वो एक्सटेंड कर सके कर चुके हैं 2026 के लिए। हो सकता है जो है वो क्लॉप ब्रेक लें और may be Real Madrid Barcelona हो सकता है कि चाबी जो है इस सीज़न के एंड के ऊपर बहुत से लोग जो हैं वो ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं और बहुत से लोग जो है वो ये डिस्कशन करना भी चाहते हैं। I would take Klopp at मतलब any day any minute any second I would take Klopp no doubt about that लेकिन क्या क्लॉप अवेलेबल होंगे इस सीज़न के एंड के ऊपर? क्योंकि अगर वो क्लॉप अवेलेबल होंगे इस सीज़न के एंड के ऊपर तो जो उनकी वीडियो के अंदर जो मैसेज है वो मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि he wants to basically go at it another मतलब अगले सीज़न में वो दोबारा जो है वो मे बी एक साल का वो ब्रेक लें। तो Barcelona डेफिनेटली डेफिनेटली यार मैं पता क्या चाहता हूँ I want to see Klopp with all due respect to Liverpool बहुत बड़ा क्लब है लेकिन I want to see him managing either Real Madrid या फिर Barcelona और मे बी बायर्न ऑल्सो ज़्यादा ज़्यादा जो है वो मज़े की बात ये प्रीमियर लीग में वो ऑलरेडी मैनेज कर चुके हैं। तो it not it does not make sense कि वो किसी और क्लब को जाकर मैनेज करें। अगर उनको प्रीमियर लीग में मैनेज करना है तो वो Liverpool को मैनेज कर लें right but I would love to see him managing either Real Madrid or Barcelona. Obviously, being a Barca fan, I would love to see him managing Barcelona. But this is what I want because top class manager है और uh, ऐसे क्लब में जाएं जहां पे फुली फंडिंग उनको अवेलेबल हो because मैं वो वाला भी एक प्रोजेक्ट जो है वो क्लॉप का देखना चाहता हूँ। तो let's see कि क्या होता है फ्यूचर क्लॉप का बट जो है थोड़ी सी शॉकिंग न्यूज़ थी तो मैंने कहा जल्दी से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और अपना ओपिनियन दें regarding Klopp leaving Liverpool in the comment section. Like कर दीजिएगा सब्सक्राइब कर दीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।